फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। तो आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। Welcome back to my channel.
Hello everyone, कैसे हैं आप सब? तो ये देखिए, अभी आज सुबह सुबह से मेरा काम हो रहा है। तो मैं घी कर रही हूँ, आज वो घी बना रही हूँ, क्योंकि मलाई हो गई थी, काफ़ी दिनों से रखी हुई थी तो ये मैं घी बना रही हूँ। और ये सुबह के बजे हुए होंगे अभी आठ। और इसके बाद आज देखिए मेरी किचन में बन रहे हैं समोसे। आजकल मेरे बच्चों को कुछ ज़्यादा ही बाहर का खाने का मन करता रहता है, कुछ ना कुछ वो चिल्लाते ही रहते हैं कि ये खाना है, वो खाना है। तो थोड़ा सा मैदा मेरे घर में रखी थी तो मैंने सोचा चलिए मैं घर पे ही बना देती हूँ ताकि बाहर से ना लाना पड़े और ना ये लोग बाहर का खाएँ। इतना अंतर हो जाता है घर का जो होता है तो हम अपने हाथों से बनाते हैं, हमें पता होता है इसमें क्या क्या है। और बाहर से जो आता है तो ना तो ऑयल का पता होता है कि किस क्वालिटी का है और क्या क्या इसमें मसाले पड़े हैं, बस इतना ही अंतर हो जाता है। तो ये मैंने देखिए आज मैं थोड़ा सा डिफरेंट बनाऊंगी। तो आज मैं इसमें डालूँगी करी पत्ता और लहसुन और वो अदरक और ये सब तो मैं शुरू से मतलब पहले से ही डालती थी, लेकिन इस बार थोड़ा सा टेस्ट होगा डिफरेंट क्योंकि मैं इसमें करी पत्ता और राई मिलाने वाली हूँ। और मैंने कहीं समोसे खाए थे तो उसमें करी पत्ता था और मुझे बहुत अच्छा लगा था, तो मैंने वही ट्राई किया है इस बार। तो देखते हैं कैसे बनते हैं। और आलू को तोड़ लेंगे। आलू उबाल के मैंने पहले ही रख दिए थे, सुबह ही चढ़ा दिए थे, क्योंकि अभी जब सुबह सुबह ये समोसे जो हैं उनको नाश्ते में चाहिए बच्चों को, तो जल्दी बनाने पड़ेंगे। तो ये देखिए आलू उबाल के रख दिए थे, तो आलू तोड़ दूँगी मैं और इनको, और फिर इसके बाद चढ़ा दूँगी कढ़ाई, और कढ़ाई हो जाएगी गरम तो फिर इसमें ऑयल डाल दूँगी। और ये कढ़ाई जो है मैंने दोबारा धोई है क्योंकि इसमें जंग लग गया था, रखी रही और ध्यान नहीं दिया मैंने। तो ये देखिए हींग और राई, सौंफ, जीरा, ये चारों चीज़ें हैं, ये मैं अभी इसमें डाल दूँगी ऑयल में। और बस इसके बाद हमें डाल देना है करी पत्ता। और बस करी पत्ता डालने के बाद हम आलू डाल देंगे और फिर उसके बाद उसमें सारे मसाले जो सूखे मसाले होते हैं वो ऐड कर देंगे। ये देखिए ये सब मैंने डाल दिया है, करी पत्ता है, हरी मिर्ची है और बस यही सब। जैसे कि मैं पहले बनाती हूँ या आप सब बनाते हैं, सब सभी बनाते हैं इसी तरीके से। तो मैं बना दूँगी और अब इसमें आलू ऐड कर दूँगी। तो बस आलू और आलू ऐड करने के बाद इसको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है ताकि पूरे आलूओं में इसका फ्लेवर आ जाए। और इसके बाद इसमें नमक, मिर्ची, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, नमक और चाट मसाला, बस यही सब डालती हूँ मैं और गरम मसाला नहीं डालती हूँ। और इस बार मैंने प्याज ऐड नहीं की है क्योंकि बिट्टू को प्याज बिल्कुल पसंद नहीं है और वो प्याज नहीं खाती है तो मैंने उस, इसमें प्याज नहीं डाली है। बाकी ये देखिए मैं सूखे मसाले डाल रही हूँ, बेसिक से वही मसाले हैं जो सब्जियों में पड़ते हैं वही इसमें पड़ेंगे। और हाँ आमचूर पाउडर ज़रूर डाल देना क्योंकि अगर अमचूर पाउडर नहीं डालेंगे तो समोसे का टेस्ट बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। और ये आलू जो है इन दिनों मीठे हो जाते हैं मतलब जैसे कि हम सब्ज़ी बनाते हैं तो हल्का सा मिठास आ जाता है आलूओं में और ये आलू बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी आमचूर पाउडर, ये देखिए मैं डाल रही हूँ। तो उससे क्या होगा कि खट्टापन आ जाएगा तो ये बहुत अच्छे लगेंगे।
I was wrong to say I wouldn't change a thing. Cause in the story of our lives, the best of times through color glass.
और अच्छे से मिक्स करने के बाद सारे मसालों को उसमें मिलाने के बाद आलूओं में डाल देंगे हम हरी पत्ती। तो हरी धनिया पत्ती मैंने डाल दी है। और ये देखिए हमारा जो स्टफिंग है समोसे की, वो तैयार हो चुकी है और अब हम बस समोसा बना लेंगे। मतलब ये भरने के लिए तो पूरी तरीके से तैयार है। और आगे अब क्या करेंगे हम कि बेलेंगे। अब, अब मैंने क्या आटा पहले से लगा के रख दिया था, मैदा जो है वो लगा के रख दी थी। तो ये देखिए मैं वो कर रही हूँ समोसा भरने के लिए उसकी जो वो तैयार कर रही हूँ। और ये मैंने जो आपको दिख रहा होगा ये बड़ा सा चॉपिंग बोर्ड बनवाया था मैंने। तो मेरे यहाँ जब इसमें काम चल रहा था, आपको पता ही है, मैंने दिखाया भी है कि जब मेरा कबर्ड इसका काम चल रहा था फर्नीचर का, तो मैंने एक ऐसे ही लकड़ी में और माइका लगवा दी थी और ये काफ़ी मज़बूत है और काफ़ी अच्छे से काम करता है। तो मैंने ये बहुत बड़ा सा बना दिया था, मैंने आपको बताया भी था। तो ये इसमें पूरियाँ भी मिल जाती हैं बढ़िया आराम से। और ये देखिए समोसे तैयार हो गए हैं, मैंने भर के रख लिए हैं और अब मैं इनको सेक दूँगी।
और भरावन हो गई थी ख़त्म मतलब वो जो आलू था हमें हमें भरना होता, भरना है था समोसे में तो वो ख़त्म हो चुके थे, जितनी मैदा थी उतना वो आलू जितना था वो ख़त्म हो चुका था तो बाकी जो मैदा बची हुई थी जिसका मैंने मतलब जो आटा मार के तैयार किया था समोसे बनाने के लिए तो उसकी बना दी थी फिर मैंने मठरी। और ये मेरे बच्चों को बहुत पसंद है, ये संयोग को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है क्योंकि वो समोसा नहीं खा पाता है, उसको मिर्ची लगती है। और फिर मैं साथ में समोसे भी सेक दूँगी। और ये देखिए सिक रहे हैं गर्मा गर्म समोसे। और इस बार मेरा क्या हुआ था कि मैंने सोच लिया था कि इस बार मैं कोशिश करूँगी कि बिल्कुल वैसे ही आ, जो क्रिस्पी से बनते हैं मार्केट में। मेरे समोसे क्या होते थे कि वो सॉफ्ट बनते थे, वो क्रिस्पी नहीं हो पाते थे। जो आ, उनके मार्केट वालों वाले समोसों में क्रंचीनेस रहता है वो वो नहीं रहता था मेरे में। तो इस बार मैंने बिल्कुल ठान लिया था कि मैं वैसे ही बना के रहूँगी तो वाकई में वो बिल्कुल वैसे ही बने थे और बहुत ही अच्छे बने थे। मतलब मुझे मार्केट से भी अच्छे लगे थे। इनमें क्या है कि ये इनमें उतना ज़्यादा मसाला वगैरह नहीं होता है तो ज़्यादा नुकसान भी नहीं करते हैं। और बाहर के जो समोसे होते हैं वो अगर हम खा लें तो हमारा पेट घटा देता है। और चलिए संयोग से मिल ली।
हाय फ्रेंड्स तो आज हम लोगों ने एक पिक्चर देखी है 1920 है। तो अब अब मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं करते तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। प्लीज़ ये सब करिए, फिर बाद में आप बेल आइकन को भी दबाइएगा। नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में आई तो आप हमारा चैनल देखिए kulpahar vlogger
आप कौन सी देख रहे हैं आप? कौन सी पिक्चर फ़िल्म देख रहे हैं?
ड्रीम गर्ल अब ड्रीम गर्ल।
हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और मैं भी बढ़िया हूँ। और मैं कह रही थी कि आज से आज से जो मेरा ब्लॉग है उसका टाइम जो है मैं चेंज कर रही हूँ। अब रात में नहीं, अब ब्लॉग दिन में ही आया करेगा, चार बजे के बाद, चार, पाँच, छः, सात मतलब इसी इसी टाइम पे आया करेगा। तो मैंने एक टाइम फिक्स करने की सोची है। वैसे मैं टाइम फिक्स ही कई कर, करे हुए थी क्योंकि वो रात में डालती थी मैं। तो अभी फ़िलहाल क्या हो रहा है कि एक तो नेटवर्क प्रॉब्लम हो रही है मेरे यहाँ, बहुत ज़्यादा नेटवर्क प्रॉब्लम चल रही है। तो पूरी रात लग जाता है उसको और वो अपलोड ही नहीं हो पाता है। तो अभी एक वीडियो आपने देखा होगा कि वो एक दिन का गैप हो गया है, तो वो इसीलिए हो गया है क्योंकि मैंने इसको अपलोडिंग पे लगा दिया था शाम को सात बजे और ये पूरी रात अपलोड नहीं हुआ, फिर दिन में भी नहीं हुआ। तो फिर इसके बाद मुझे दूसरे फ़ोन से उसको कनेक्ट करना पड़ा, तब कहीं जाके वो अपलोड हुआ दिन में। तो फिर जब वो दिन में आ गया तो फिर मैंने वो शाम को दूसरा ब्लॉग नहीं डाला था। तो इसलिए मैंने सोचा है कि अब मैं शाम को चार के बाद कभी, मतलब चार के बाद कभी भी आ जाया करेगा तो मैं अपलोडिंग पे लगा दिया करूँगी चार बजे, फिर वो जितने टाइम तक हो पाएगा। लेकिन चार बजे अगर इस टाइम पे हम लगा देते हैं तो जल्दी हो जाता है। और दिन भर यूज़ करने के बाद जैसे कि मोबाइल अगर फिर उठा लिया, फिर थोड़ा सा देख लिया या कुछ भी चला लिया, तो क्या होता है कि डाटा नहीं बचता है शाम तक और उसमें अच्छा खासा डाटा जाता है, तो फिर इसीलिए नहीं हो पाता है वो चार्ज और वो अपलोड, क्योंकि डाटा ख़त्म हो चुका होता है। तो बारह बजे रात में उसके बाद जो नया डाटा मिलता है फिर उसके बाद वो उसमें होता है, और जब वो उसमें हो जाता है तो दूसरे दिन वाला डाटा उसी में चला जाता है, तो मोबाइल बंद हो जाता है। ऐसी समस्या हो रही थी। और मैं एक्स्ट्रा डाटा फ़िलहाल अभी डलवा डलवाया था मैंने, शुरुआत से ही डाल डलवा रही हूँ, एक्स्ट्रा डाटा चलता था मैं। तो जो होता था कि जब ये वाला जो मुझे मिलना है जितने भी जीबी वो ख़त्म हो जाता तो, तो एक्स्ट्रा वाला यूज़ हो जाता था। और इस मंथ मैंने नहीं डलवाया था एक्स्ट्रा डाटा, अब क्या डल चुका है, एक्स्ट्रा डाटा भी डल चुका है। लेकिन अब मैं मैंने सोच लिया है कि अब मैं इसको चार बजे के बाद ही करूँगी। और मैं मोबाइल मैं वैसे ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं रहती हूँ, ना मैं देखती हूँ, ना मुझे उससे कुछ आ, आ, कोई ज़्यादा वो नहीं रहता है मुझे कि उसको चलाना ही है मुझे। थोड़ा बहुत देख लेती हूँ और बस आ, देखना क्या है, थोड़ा सा मोबाइल अगर मैं उठाती हूँ तो आ, कुछ अगर इंटरेस्ट की चीज़ है तो यूट्यूब पे कुछ तो एक आध वीडियो ही देखती हूँ, उसके अलावा मैं नहीं देख पा देखती ही नहीं हूँ, ना मेरे पास टाइम है। तो मैं सोच रही थी कि आप लोगों को बता दूँ, जितने लोग भी देखते हैं, वैसे मुझे नहीं लगता है किसी को कोई फ़र्क पड़ने वाला है कि रात में आता है कि दिन में आता है। <laughs> इतना परमानेंट दिखने वाला है नहीं कोई, लेकिन फिर भी मैंने बताना सही समझा, इसलिए मैंने बता दिया कि चार बजे के बाद ही आएगा आज के आ, मतलब अब से जो मेरा डाटा है वो ब्लॉग है। और बस तो फिर आप लोग देखिए, एंजॉय करिए और देख के बताइए। और आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगी, मैंने आ, सोचा था कि मैं एक लेके आई थी, कभी एक दो हफ्ते हो गए हैं, दो हफ्ते तो हो गए होंगे आराम से, तब मैं लेके आई थी एक ब्लाउज पीस, और ज़्यादा ही टाइम हो गया होगा। ग्रीन कलर कलर का था, वेलवेट का। तो मैंने आपसे बताया भी था कि मैं इसको सिलने वाली हूँ और ये सब साड़ियों पे जाएगा, तो हो सकता है कि उसी को कंप्लीट करूँ, तो मैं उसी का वीडियो सेपरेट एक उसी का वीडियो डालूँगी, क्योंकि अच्छी चीज़ है वो, और आप लोगों को देखने पहनने के बाद या समझ में आ, आ जाएगा। वैसे नहीं आ, आएगा ना, मैं ऐसे आइडिया दे सकती हूँ कि, लेकिन जब मैं उसको सिल लूँगी और फिर दिखाऊँगी तो अब आपको समझ में आ जाएगा। बहुत अच्छा लगता है इस टाइप से, मैंने देखा है। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मिलेंगे कल के ब्लॉग में। और जो लोग नए देखते हैं वो सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को, और लाइक का बटन ज़रूर दबा दिया करें। और मुझे पता है कि मैं जितना भी कहती हूँ कि लाइक का बटन ज़रूर दबा दिया करें, उतना ही आप लोग नहीं करते हैं। इससे पहले काफ़ी कुछ लाइक हो जाते थे, और जब से मैं कहने लगी हूँ तब से और भी नहीं करते। आप लोगों को याद आ जाता है कि अरे इनने लाइक करने के लिए कहा था तो बिल्कुल नहीं करना है। इस तरीके से मुझे समझ में आता है कि जब से मैंने कहना शुरू किया, इसके पहले मैं नहीं कहती थी, तब हो जाते थे। तो ठीक है फ्रेंड्स, मिलेंगे कल के ब्लॉग में, और तब तक के लिए बाय बाय।